हेलो दोस्तों, आज हम यहाँ एक अनौपचारिक पत्रलेखन का नमूना देखेंगे। पत्रलेखन का विषय है, अपने बीमार मित्र को धीरज बंधाते हुए पत्र लिखो। यह पत्र लिखते वक्त इस कागज़ के दाहिनी ओर यानी कि राइट साइड में हमें हमारा पूरा पता, हमारा नाम लिखना है। यहाँ मैंने लिखा है अ ब क चार सौ पंद्रह शनिवार पेठ सातारा आठ अप्रैल 2019। और यह लिखने के बाद हमें जिसको पत्र लिखना है उसका नाम यहाँ पर लिखकर इस तरह से लिखना है। प्रिय मित्र श्रीवर्धन, सप्रेम नमस्कार। उसके बाद हम कुछ इस तरह से पत्र लिखेंगे। कल पापा का खत मिला, उससे मुझे पता चला कि तुम कई दिनों से बीमार हो। यह खत लिखते वक्त हमें ध्यान में रखना चाहिए कि हमारा विषय कौन सा है और उसके बारे में पहले पैराग्राफ में लिखना है। परीक्षा को केवल एक महीना रह गया है, इस समय तुम बीमार रहना सच में चिंता की बात है। फिर भी तुम चिंता मत करो, क्योंकि उसे ढांढ उसके मन में ढाढ़स बंधाने के लिए हमें ऐसा लिखना है। जल्द से ठीक होने की उम्मीद रखो। ध्यान में रखो कि स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मन का निवास होता है। मुझे विश्वास है कि तुम जल्द से ही स्वस्थ हो जाओगे। थोड़ा सा खाने पीने का अच्छी तरह से ध्यान रखो, सदा खुश रहो। मुझे उम्मीद है कि तुम परीक्षा में हमेशा की तरह शानदार सफलता जरूर पाओगे। इस पैराग्राफ में हमें ऐसा कुछ लिखना है कि उस दोस्त का और हमारा लगाव और बढ़े। और अंत में हम कुछ इस तरह से लाइन लिखेंगे, स्वस्थ होने पर मुझे पत्र जरूर लिखना। और इसका समारोह हम इस तरह से करेंगे, तुम्हारा मित्र वेदांत। कुछ इस प्रकार से हम पत्र लिखेंगे तो हम परीक्षा में या एग्ज़ाम में अच्छे से अंक प्राप्त करेंगे। धन्यवाद।